जैए शीगने शायनमा दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस्टोसेज यूट्यूब चैनल पर हमेशा की तरह मैंने हराजपूत आप सभी के लिए बहुत ही खास जानकारी लेकर आई हूँ 22 सितंबर को बुद्ध देव गोचर करेंगे, जाएंगे राशी चकर की सातवी राशी यानि तुला में क्या प्रभाव डालेंगे ये सभी बारा राशी के जातको पर, इस वीडियो में मैं उसी विश्वर पर चोर्चा करने आपके साथ आई हूँ राशी फल बताऊंगे हर राशी पर क्या सर होगा, क्या उपाई करना है आपको इस गोचर के दुश प्रभाव को दूर करने के लिए बुद्धग्रह को ग्रीक में एमरेस कहा जाता है जिसका अर्थ होता है ज्यान, बुद्धी, इंदुरिया, मस्तशक, शक्ती वगेरा यह मन, मस्तशक और मानस के संबंध में है वैदिक जोतश में कहा गया है कि बुद्ध बिरस्पती और चंद्रमा से संबंधित है इसलिए इसमें दोनों ग्रहों के विशेशताई है बुद्ध ग्रह संचार कोशल, विशलेशनात्मक शमताओं और बुद्धी का महत्वण कारग्रह है इसलिए वकीलों, सेल्स करने वालों और कलाकारों वैज्यानिकों के पेशे पर महत्वण प्रभाव डालता है बुद्धवार का दिन बुद्ध ग्रह को समर्पित है, बुद्ध का जोतिशे रंग हरा हलका हरा है, बुद्ध ग्रह से जुड़ा रत्न पन्ना है, वास्तेक दुर्श्री में बुद्ध का रंग गहरा ग्रे होता है, एक चट्टानी और धूल भरा ग्रह है, बुद्ध मि विरस्पति किसान ततस्त है, बुद्ध को सौर मंडल में सबसे छोटा ग्रहमाना जाता है, पृथवी के आकार से एक तिहाय गोड़ा छोटा है, यह सुरी के सबसे निकट ग्रहमाना जाता है, इसलिए अधिकांश कुंडलियों में अस्त होता है, तोलाराशी में बुद्ध क गोचर विपनन पेशवरों वियापारियों और रचनात्मक लोगों के लिए उच्छा समय साबित होगा जैसा कि बुताये गया है कि ये ग्रह वियापार और संचार का कारक है जोतिश में बुद्ध को ईश्वर का दूद कहा जाता है जो सभी प्रकार की संचार क्रियाओं है लिखित कामों, स्पष्ट सोच, रचनात्मक कोशल, व्यवसाइक ज्यान, यात्रा, सौफ्ट्वेर, विशशग्यता और गड़ित को प्रभावित करता है बुद्ध आपके दियामित जीवन को प्रबंधित करने की श्रमता को भी नियंतरत करता है तोला राश्री में बुड़ा शेत्रों से सम्मंदित कुछ मेयत पूर्ण समाचार भी मिल सकते हैं, बिजनस की बात की जाए तो कैसे नो, वाइन, लगजरी, वाहन, इत्र, आभुशन, वस्त्र और कपड़ा बाजार में उच्छाला सकता है, इंटरनेट और सोशल मीडिया संचार में भी वृ राश्री में गोचर कर जागा या फिर उसके बाद वक्री गति में चलेगा अभी 22 को तुला में जाएगा लेकिन 2 Oktubr को फिर वक्री गति चलना शुरू करेगा तो यह जो 22 को गोचर हो रहा इसका क्या प्रभाव पड़ेगा अब जानेंगे राश्री पल जो कही चंदर तो आप हमसे बात कर सकते हैं अपनी समस्या के समधान के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वार्ता का लिंक नो जाएगा जिस पर आपको हमारे पैनल पर दुन्या की और बहुत ही विदवान जो तुश्री मलेंगे जो आपकी समस्या का मिंटो में आप बहुत ही आसान रेमिडी आपको देंगे तो चलिए अभी जानते हैं यह सबसे पहले कि जो गोचर हो रहा है मेश राशी वालों पर क्या प्रभाव डालेगा मेश राशी के जातकों के लिए बुद्ध तीसरे और चठे घर का स्वामी है यह अग्रा आपके विवाह और प्राप्ति की कामना कर रहे हैं उन्हें इस दोरान अच्छी खबर मिल सकती है वावसाइक रूप से आपका कारिय भार बढ़ेगा और सवधी के दोरान आपको प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा जिसके कारण आपको कुछ नई जिमदारियां दी जाएंगी नतीजतन कुछ मतवेद हो सकते हैं इसलिए आपको सला दी जाती है कि खुद को आंतरिक राजुनिती में शामिल ना करें यह गोचर आपके संचार कोशल को सुधारने वाला होगा और अपने विचारों को विवस्थत करने और अपने बुद्धी कुशल से कोशल से दूसरों को अब बारी विरिशव वालों की तो बुद्ध का यह गोचर विरिशव राश्री के जातकों की बात करने तो बुद्ध दूसरे और पाच्वे भाव का आपके स्वामी है और आपके रिण शत्रू और रोगों के चटे भाव में इसका गोचर हो रहा है इस गोचर के दारान तो रजम शेत्र में काम करने वाले इस राश्री के जातकों को अपने संचार कोशल पर काम करने का एक अच्छा मौका मिलेगा तो बुद्ध के इस गोचर के दारान आपके खर्चों में बुरुधी होगी विशेश रूप से आपके परिवार के सदस्यों और बच्चों के नियंत्रुत करने और भविश्वी के लिए बचुत करने की मैं आपको सला दूंगी यदि आपने कोई उधार या लोन लिया है तो सवधी के दौरान चुकाना बहुत मुश्किल हो सकता है प्रेम जीवन पर नजर डाली जाए तो यह बहुत सपष्ट है कि आपके और आपक कि बच्चे अपने शेत्रों में प्रगती करना जारी रखेंगे स्वास्त पर नजर डाली जाए तो शराब पीना आपके लिए अच्छा नहीं है इस दौरान चाती और फेफडों से सम्मंदित बिमारी आपकी चिंता का विश्वय बन सकती है उपाई के तौर पर तीन छे या 14 मुखि रुद्राक्ष धारन करिए या बुध के भीज मंत्र का जाब कीज़े अब बारी मिठुन राशी के जात्कों की मिठुन राशी के जात्कों के लिए बुध पहली और चौथे भाव का स्वामी है और आपके प्यार रुमांस और संतान के पांचवी भाव में ग गोचर करेगा इस गोचर के दौरान आप विवस्थित रूप से अपने विचारों को अभिव्यक्त करना चाहेंगे और अधिक पश्टा के लिए विचारों को कलंबध भी कर सकते हैं इस अवधी के दौरान आपके उरजस्तर और उत्साह में उरधी होगी हाला कि आपको अ मजदारी संद्रिना लेने की जरूरत है क्योंकि ऐसे कामों में लाब होने के बुचाय बड़ा नुकसान भी हो सकता है पेशिवर रूप से कुछ कमपनियों के साथ नए समझोते करने नए उधम शुरू करने की संभावना है और आप इस चरण के दौरान विवसाइक प्रस के जातक को कुछ मांसिक तनाव महसूस होगा बच्चों के स्वास्त पर ध्यान देने की जरूरत है उपाय क्या करना है बहुत सिंपल है अब बारी करकवालों की करकवालों की जातकों के लिए बुद्ध तीसरे और बारवे भाव का स्वामी है और यह ग्रह संपत्ति और मा प्रकृती के साथ पारिवारिक मुद्धों पर ध्यान केंद्रूत करने और स्थिति को संभालने की जरूरत है और विशेश रूप से अपने भाई बहनों की साथ मत्भेद या वादिववाद की स्थिति से आपको बचुना चाहिए अपने खर्चों पर नियंत्रुन रखे हैं कुछ जातिक अपने घर या कार्याले का नमेनी करन करवाने पर भी पैसा लगा सकते नहीं रेनोवेशन करवाने पर पारिवारिक जी उन पर नजर डालें तो आप अपने परिवार के साथ कुछ समय बिताएंगे खासकर अपनी मां के साथ और उसका प्यार और इसने आपको पैसा प्रगति और प्रिसद्धी मिलेगी स्वास्समंदी समस्याइं आपको परिशान कर सकते हैं सिलिए नियमित रूप से वययाम करें और स्वस्त और संतुलित आहार का सेवन करें वपाई बहुत सिंपल है आपके लिए घर में मनी प्लांट या हरे पौध जाएगी यह गोचर आपके लिए विती अलाव लाएगा लेकिन निवेश करने से पहले सतर करहने की जरूरत होगी ताकि आप निवेश ते जुड़ा सहे नर्ने ले सके इस समय आप अपना सारा ध्यान संशार पर लगा सकते हैं और इस अवधी के दरान सोशल मेडिया प्ल गतविधियों में भी भाग ले सकते हैं जो आपके मन को शांती देगा जिसकी तलाश आप लंबे समय से कर रहे हैं स्वास्त की बात की जाए तो इस राशी के कुछ लोग तनाव का शिकार हो सकते हैं अपने दिमाग और दिल को संतुलित रखने के लिए योग और ध्यान की मदद ले उपाई आपके लिए बहुत आसान है हरे कपड़े पहने हरे रंके अब बारी कन्या वालो की तो कन्या राशी के जातकों के लिए बुद्ध दशम और प्रथम भाव का स्वामी है और आपकी संचार परिवार और वानी के दूसरे भाव में गोचर कर रहा है इस ग अपनी वानी पर ध्यान रखने और कठोर शब्दों का उपयोग करने से बचने की जरूरत है वित्या रूप से सावधान रहे और योजनाओं या सही बुजट प्लान बना कर चले यदि आप बुद्धि का सही इस्तमाल करके आप धनकमा सकते हैं इस अवधी के ज़दान ग अधिकांश संपर्क, रिष्टदारों को भी मजबूत बनाने में सक्षम होंगे आप नवीनतम तकनीक का उपयोग करके इस अवधी के दौरान एक अलग छवी बना सकते हैं और करियर के शेत्र में नई उचाईयां पा सकते हैं स्वास के लिहाद से दिखा जाए तो छोटी नवे और बारवे भाव का स्वामी हो और आत्मा और व्यक्तित्यों के आपके पहले भाव में इसका गोचर हो रहा है इस गोचर के दरान आपको आर्थिक लाब होगा इस गोचर के दरान आपको अपनी प्रयासों से कारेश्यत्र में जीत दर्ज करने की तिवड इक्षा हो को खुशी मिलेगी ववसाइक रूप से थोड़ा कठन समय होगा इसलिए अपने काम पर ध्यान केंदृत रखे पेशेवर मोर्चे पर्दी आपको चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है जो कारवारी अपने कारोबार को विस्तार देने की योजना बना रहे हैं उनकी काकर काम करने वाले इस राश्री के पेशेवर लोगों के पक्ष में रहेगा और आप अपने कारेस्थाल पर अनुपूल परिणाम प्राप्त करेंगे बुद्धका गोचर इस राश्री के जातकों के संचार कोशल को बढ़ाएगा और अधिक मिलनसार बनेंगे आप कई गत पक्त आपने उसमें लाने के लिए विश्णु सहस्त्र नाम स्त्रोत का पाठ कीजिए अब बारी व्रिश्चिक राशी वालों के व्रिश्चिक राशी के जातकों के लिए बुद्ध आठवी और ग्यारवे भाव का स्वामी हो और आपके विदेशी लाब हानी मोक्ष के ब संभावना है और कारेश्चेत्र से जुड़ी किसी मीटिंग में देरी भी हो सकती है आर्थिक रूप से आपको अनवश्यक खर्चों पर ध्यान रखना चाहिए विशेश रूप से यात्रा के संब्ध में आप एक लंबी अवधी की चुकित्सा पॉलेसी ले सकते हैं अदर साकर अत्मक्ता देख सकते हैं आपने कोशल सीख सकते हैं और सारवजिनिक संबंधों और टीम वर्क में भी सुधार करने की योड़ बढ़ेंगे सांथी अब तक का आपका अनुभावी सवधी के दौरान आपको नई उचाईयों को प्राप्त करने में मदद करेगा रिष् एक शराब पीने और धुमरपान करने से वचना है नहीं तो स्वास्ते जोड़ी बड़ी परिशानिया होने के संभावना है उपाई के तौर पर बुद्धवार के दिन घर में केले का पेड़ लगाईए अब बारी धनुराशी के जातकों की धनुराशी के जातकों के लिए बुद्ध सात्वे और दस्वे भाव का स्वामी और आपके लाभ आई और इच्छाओं के एकादश भाव में इसका गोचर हो रहा है पेशेवर रूप से इस गोचर के दौराण आप नई साज़िदारी कर सकते हैं और अपने व्यवसाय में आगे बढ़ सकते हैं परिणाम नहीं है क्योंकि यह एक दामपत्वी जीवन के लिए अच्छा समय होगा इसके अलावा इस गोचर का अधिकांश तमें आप मित्रो परिवार और सारवजनिक जीवन में बिता सकते हैं स्वास्त परनजर डाली जाए तो आपे सवधी के दौरान स्वास्त रहेंगे और भाव का स्वामी है और करियर नाम और प्रसधी के आपके दस्वे भाव में इसका गोचर होगा इस गोचर की अवधी में आपके लिए अनुकूल रहेगी क्योंकि यह आपको अपनी कारिस्थल पर सफलता देलाएगा और यदि आप किसी उद्योग या कंपनी से लंबे समय से जुड़े हैं तो आप तरक्की की उमीद कर सकते हैं इस गोचर के दरान कारोबारी जातक भी लाव प्राप्त कर सकते हैं आप अपनी अपर्ण पर्योजनाओं को भी पूरा करने में सक्षम होंगे इसके सांथ ही यह समय उन लोगों के लिए अनुकूल होगा जो अपने विवसाय का विस्तार करना चाहते हैं इस गोचर में जीवन को बहतर बनाने के लिए कई आउसर आपको मिलेंगे नौकरी में बदलाव के चांस भी हैं इस राश्वी की कुछ जातक विदेश में भी जौब पास सकते हैं जो लोग बैंक और वितियस अंस्थानों आदी में क चिंतित हो सकते हैं इस अवधी में आपको खान पान का ध्यान रखना चाहिए और आसपास स्वक्ष्टा बनाए रखनी चाहिए अपने शरीर के अच्छे से देखभाल करें और काम के साथ आराम भी करें उपाई के तौर पर घर में अपने पूजास्थल में कपूर का दिय जलाए बहुत सिंपल उपाई है अब बारी कुम्भवालो की तो कुम्भ राश्वी के जातकों के लिए बुद्ध पांचवे और अश्टम भाव के स्वामी और आपके धर्म भागी और यात्रा के नवे भाव में इनका गोचर होगा इस अवधी के दौरान आप धर्म पित का सही इस्तमाल कर सकते हैं वित्य रूप से आपको यह सला दूंगी मैं कि ऐसे निवेश्टे बचे जो बहुत लंबी अवधी के बाद लाव प्रदान करते हैं उस योजना में भी निवेश्ट ना करें जिससे आप समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि इससे आप गलत दिशा म में संतुलन बनेगा स्वास्त पर नजर डाली जाए तो यह वधी आपके लिए अनुपूर रहेगी उपाई के तौर पर भगवान विष्णों की पूजा करें और नहीं कपूर अर्पित करें आप बारी है मीन राशी के जातकों की तो मीन राशी के जातकों के लिए बुद सावधान रहें क्योंकि वे इस अवधे के दौरान सक्रे रहेंगे शोध कारियों से जुरे चात्र अनुपूल समय का आनंद लेने वाले हैं इसके अलावा आपके कारिय जो है को नई गती और दिशा प्राप्त होगी वितियरूप से आपको अपने घायर और वाहन के लिए बीमा पॉलिसी यहां लेनी चाहिए ताके भविश्य में आपको इसका लाव प्राप्त हो सके रिलेशन्शिप में अपने संचार को लेकर सावधान रहने के जरूरत है जीवन साथी या पार्टनर के साथ किसी बी तरह की मिसल स्टैनिंग से बचने की कोशिश कीजे बचार करने के लिया में तुरूप से वयाम करना चाहिए उपाई के तौर पर वुद्धवार को गरीबो और जरतमंदों को फल अरपित करें कितना सिंपल उपाई है तो बहुत ही आसान उपाई है मैंने सभी बारा राश्री के जातकों को बताए है कि अगर आप यह उपाई करते ह या किसे अन्य टॉपिक पर जानकारी चाहिए तो वो आप कॉमेंट वॉक्स में लिखें मैं आपके हरे कॉमेंट को पढ़ती हूँ और उसके अनुसार ही अपनी दैनिक राश्रीफल का वीडियो जो हर शाम पास होजे हमारे चैनल पर आता है उसमें मैं आपको जबाब दे है तो बिना वीडियो को लाइक किये कॉमेंट किये मत जाइएगा मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक आसते रहें मुस्कुराते रहें किसी का दिल में दुखाई और देखते रहें इस तो से इश टीवी नमस्कार for regular updates follow our instagram page right now